पर मैं लोगों से कहना चाहता हूँ, कम, मेक इनी नी भरश्ठा चार्थ अथा अन्या आरोपों में गिरी PCS अधिकारी जोती मौरे की मुश्किलें बढ़ सकती हैं अब उन्हें नौटिस जारीकर संपत्ति का व्योरा तलब किया गया है उनकी प्रापटी वाहन और खातों की जानकारी कमेटी द्वारा मांगी गई है सफाई कर्मी पती आलोग मौरे की भरश्ठाचार की शिकायत के बाद गठित चांच कमेटी ने अपनी जांच शुरू कर दी है अब जोती मौरे को नौटिस जारीकर संपत्ति का व्योरा मांगा गया है बताया जा रहा है कि कमिशनर कार्यारले में वीडियो कैमरे की निगरानी में SDM जोती मौरे का बयान दर्श किया जाएगा ऐसे में SDM अधिकारी जोती मौरे की मुश्किलें बढ़ सकती है PCS अधिकारी के पती आलोग मौरे का आरोप है कि जोती मौरे ने पत का दुरूपयोग कर करोणों का अवेध लेंदेन किया है इस पैसे से उन्होंने कई जगा पर संपत्ति बनाई है कई सेक्टर में निवेश भी किया है लेंदेन के समर्थन में वे लिखा पड़ी के काखजाद भी सौपे गए है जिसमें किस अधिकारी से कितना लेने का ब्योरा दर्श किया गया था शासन के निर्देश पर प्रियागराज के मंडलायुक्त विजे विश्वास पंत को इस प्रकरन की जांच सौपी गई है मंडलायुक्त ने अपर आयुक्त प्रशासन आमरितलाल बिंद एडियम प्रशासन हर्ष देव पाने और S.E.M. प्रथम जैजीत कौर की कमेटी गठित कर जांच शुरू करा दी है PCS अधिकारी को नोटिस भेज कर उनसे उनकी संपत्ति का ब्योरा मांगा गया है जलवा में उनके मकान के साथी प्लोट और फ्लैट की भी जानकारी मांगी गया है नोटिस में जांच में सयोग करने को भी कहा गया है इसके पहले बयान दर्च कराने के लिए दोनों को नोटिस भेजा गया है जांच कमेटी की माने तो अगले हफते दोनों के बयान दर्च किये जा सकते है कमिशनर आफिस में दोनों का वीडियो कैमरी की निगरानी में बयान दर्च कराया जाएगा उनसे पूछे जाने वाली सवालों के लिए स्तियार कर ली गई है इसमें ज्यादतर वही सवाल है जो आलोक ने पत्नी जोती पर लगाये है जाँच कमेटी के अध्यक्ष आपर आयुक्त प्रशासन का कहना है कि पहले दोनों से अलग-अलग पुष्टाच होगी इसके बाद दोनों का सामना कराया जाएगा फिर दोनों से सवाल जवाब होगा आलोक ने जो आरोप लगाये हैं उसके बाबत साक्षे भी मांगा गया है जबकि आरोप को लेकर जोती से आपत्ती मांगी गई है जाँच कमेटी के अध्यक्ष का कहना है कि जल्द ही जाँच पूरी कर रिपोर्ट मंडला युक्त को सौपी जाएगी बताये जा रहा है कि यदि पती आलोग मौरिया के लगाये गए आरोप साबित हो जाते हैं तो जोती मौरिया का निलंबन हो सकता है उनके खिलाब विभागी जाँच भी हो सकती है जोती के मातहत कर्बचारी रह चुके आपूर्ती निलिक्षर और मार्केटिंग इस्पेक्टर से भी पूछ दाच हो सकती है जोती मौरिया कोशामबी के चायल तहसील में 2019 से 2021 के बीच दरनात रही है उनकी कथि डाइरी भी इस दोरान ब्रश्टाचार से मिलने वाले रुप्यों का हिसाब किताब लिखा है यदि अक्तूबर 2021 की बात की जाए तो केवर एक महीने में जोती मौरिया ने 6.4 लाक रुपे अवेद रुख से कमाए है इसमें ये भी लिखा गया है कि हर महीने 15,000 रुपे सप्लाइ इस्पेक्टर और 16 मार्किटिंग इस्पेक्टर देते हैं हर पेश पर हर महीने ब्रश्टाचार का हिसाब किताब कहां से कितना रुप्या मिला कहां कर्च किया गया सब दर्च है अभी डायरी जाच का विशे बन गई है ब्यूरो रिपोर्ट नई दिल्ली